प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का एसवी की ऑनलाइन क्लासेज में हार्दिक स्वागत है। आज हम class tenth subject Hindi lesson number four Dev के अभ्यास प्रश्नों को करेंगे। पिछले वीडियो में हमने इसके तीनों पद्य, तीनों पद्यों को पढ़ा था और आज हम इसके अभ्यास प्रश्न कर रहे हैं। तो पहला वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, कवि देव का जन्म स्थान है इटावा, सोरो, रुनुक्ता, अज्ञात। तो कौन सा सही होगा? इटावा, सोरो, रनुक्ता, अज्ञात। तो इसमें इटावा होगा। गहरी गहरी घटा में कौन सा शब्दालंकार है? गहरी गहरी घटा में रूपक, उपमा, अनुप्रास, यमक। तो इसमें अनुप्रास अलंकार होगा। अनुप्रास अलंकार में एक ही शब्द की बार बार पुनरावृत्ति होती है, जैसे गहरी गहरी गह गह शब्द की पुनरावृत्ति होने के कारण यहाँ पे अनुप्रास है। अति लघुत्तरात्मक श्री ब्रज दुल्हे की संज्ञा किसे प्रदान की गई है? ब्रज दुल्हे की संज्ञा किसको प्रदान की गई है? श्री कृष्ण जी को, श्री कृष्ण को। श्री ब्रज दुल्हे की संज्ञा किसको पर, किसे प्रदान की गई है? श्री कृष्ण को। रस की लालची और दासी कौन हो गई? रस की लालची और दासी कौन हो गई? यह नायिका की आंखें रस की, नायिका की जो आंखें हैं, नायिका की आंखें रस की लालची और दासी हो गई। श्याम ने किसा, किसे झूला झूलने के लिए आमंत्रित किया? श्याम ने किसी झूला झूलने के लिए आमंत्रित किया? श्याम ने किसी गोपी या नायिका को झूला झूलने के लिए आमंत्रित किया। किसी गोपी या नायिका, किसी गोपी या नायिका को झूला झूलने के लिए आमंत्रित किया। अब लघुत्तरात्मक प्रश्न नंबर में फर्स्ट सिक्स नंबर, नेत्रों को मधुमक्खी के समान क्यों बताया गया है? जिस प्रकार मधुमक्खियां रस पर आसक्त होकर, जिस प्रकार मधुमक्खियां रस पर आसक्त होकर मधु में डूब जाती है, उनके पंख मधु मतलब अर्थात शहद में डूब जाते हैं, जिसके कारण वे उसे बाहर नहीं निकल पाती। उसी प्रकार गोपी या नायिका की आंखें, उसी प्रकार गोपी या नायिका की आंखें प्रियतम कृष्ण की रूप माधुर्य में डूब जाती है। उसी प्रकार गोपी या नायिका की आंखें प्रिय कृष्ण के रूप माधुर्य में डूब जाती है। फिर कोशिश करने पर भी, फिर कोशिश करने पर भी वह वहाँ से नहीं निकल पाती है। इस तरह की समान दशा को लेकर, इस तरह की समान दशा को लेकर कवि देव ने नेत्रों को मधुमक्खी के समान बताया है। क्योंकि जिस प्रकार कोई भी रस रस के लालच या मीठे पर मक्खियाँ आती हैं, उसी प्रकार रस के लालच, यहाँ पे रस के लालच पर आसक्त होकर मधु यानी शहद में डूब जाती है। और जैसी डूब जाती है तो उनके पंख भी मधु में यानी शहद में डूब जाने के कारण वे उसे बाहर नहीं निकल पाती है। तो इसी प्रकार जो गोपी या नायिका है वो श्री कृष्ण के प्रेम रस में डूब जाती है और उससे वो बाहर निकलने का बहुत प्रयास करती है, लेकिन वो वहाँ से नहीं निकल पाती है। नायिका के भाग क्यों सो गए? क्योंकि नायिका निंद्रा में या नींद में ऐसा सपना देख रही थी, नायिका नींद में ऐसा सपना देख रही थी कि प्रिय, प्रियतम कृष्ण उसे झूला झुलाने के लिए आमंत्रित कर रहे थे। तब वह स्वप्न दशा में ज्यों ही, जब स्वप्न दशा में यानी सब स्वप्न सोते सोते स्वप्न देख रही थी, स्वप्न दशा में जो ही उठने का प्रयास किया तो उसकी नींद खुल गई और वह मधुर सपना टूट गया। इस कारण नायिका की नींद खुली तो उसका वह प्रिय मिलन का सुंदर भाग्य या भाग सो गया। तो उसका वह प्रिय मिलन का सुंदर भाग्य या भाग सो गया, अर्थात समाप्त हो गया। भी जैसे ही सपने में श्री कृष्ण जी उसके सपने में आए और उसे झूला झुलाने के लिए आमंत्रित करते हैं तो वह गोपिया नायिका बहुत खुश होती है और वह जैसे ही झूला झूलने के लिए उनके उठने के लिए तैयार होती है, उनके साथ जाने को तैयार होती है, तो उसकी अभागी जो नींद खुल जाती है और जो वो सपने में देख रही थी उसका सपना भी टूट जाता है। इस सपना के टूटने के साथ ही उसके जो भाग होते हैं वो सो जाते हैं। जे जग मंदिर दीपक सुंदर से कवि का क्या तात्पर्य है? जे जग मंदिर सुंदर, जे जग मंदिर दीपक सुंदर से कवि का क्या तात्पर्य है? कवि का आशय है कि जिस प्रकार दीपक के जलने से, कि जिस प्रकार दीपक के जलने से मंदिर में प्रकाश फैल जाता है और वहाँ का दृश्य सुंदर लगता है, उसी प्रकार श्री, श्री कृष्ण की, उसी प्रकार श्री कृष्ण की उपस्थिति से सारे ब्रज प्रदेश में, ब्रज प्रदेश में, ब्रज सॉरी ब्रज प्रदेश में आनंद और उल्लास का प्रकाश फैलने लगा। आनंद और प्रकाश, आनंद और उल्लास का प्रकाश फैलने लगा। इस तरह कवि ने सुंदर शोभा संपन्न ब्रज प्रदेश को जग मंदिर सुंदर कहकर श्री कृष्ण को उस मंदिर को, मंदिर का सुंदर शोभाशाली दीपक या कुल दीपक बताया है। जे जग मंदिर दीपक सुंदर से कवि का क्या तात्पर्य है? भी जिस प्रकार कवि का आशय है, कवि का आशय है कि जिस प्रकार दीपक के जलने से मंदिर में प्रकाश फैल जाता है और वहाँ का दृश्य सुंदर लगता है, उसी प्रकार श्री कृष्ण की उपस्थिति में सारे ब्रज प्रदेश में आनंद और उल्लास का प्रकाश फैल फैल जाता है। इस तरह कवि ने सुंदर शोभा संपन्न ब्रज प्रदेश को जग मंदिर सुंदर कहकर श्री कृष्ण को उस मंदिर का सुंदर शोभाशाली दीपक या कुल दीपक बताया है। अब निबंधात्मक प्रश्न में नौवां है, काव्यांश के आधार पर कृष्ण के सौंदर्य का वर्णन कीजिए। काव्यांश के आधार पर शब्द सीमा 200 शब्दों में भी आंसर आ सकता है। प्रश्न पूछ सकता है शब्दों 200 सीमा में 200 शब्द सीमा के अंदर आंसर लिखना है आपको। तो काव्यांश देखो, काव्यांश के आधार पर कृष्ण के सौंदर्य का वर्णन करना है। पाठ हमने पढ़ लिया है भी श्री कृष्ण जी के पैरों में सुंदर पायल है, तो वो वाला वर्णन हमने पूरा इसमें करना है। देखो, पानी नूपुर मंजू बजे इत्यादि कवित में कवि ने कृष्ण के राजसी श्रृंगार से मंडित रूप सौंदर्य का वर्णन किया है। उन्हें राजकुमारों की वेशभूषा पहन रखी है, उनके पैरों में सुंदर पायल है जो मधुर ध्वनि कर रही है, उनकी कमर में करदनी शोभायमान हो रही है। बालक कृष्ण ने अपने श्यामले शरीर पर पीले वस्त्र धारण कर रखे हैं जो कि बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। उनके हर उनके गले में वनमाला यानी वन के रंग बिरंगी फूलों की माला सुंदर लग रही है। उनके मुकुट पर यानी उनके मस्तक पर मुकुट सुशोभित हो रहा है। इस तरह वे पूरी राजसी वेशभूषा में सजे हुए हैं। कवि कहता है कि उनके नेत्र बड़े बड़े और चंचल हैं तथा मुख रूपी चंद्रमा पर मधुर मुस्कान है जो चांदनी के समान, जो चांदनी के समान पवित्र लग रही है। इस प्रकार श्री कृष्ण का रूप सौंदर्य सभी तरह से उत्कृष्ट है। वे वज्र भूमि के कुल दीपक हैं तथा उनके शरीर को दिव्य कांति से, दिव्य कांति से सारा वज्र प्रदेश आनंद और उल्लास से आलोकित हो रहा है। काव्यांश में कवि ने श्री कृष्ण के किशोरावस्था से पूर्व का सौंदर्य निरूपित किया है तथा उन्हें वज्रभूमि का दूल्हा बताया है, अर्थात वे सजे धजे दूल्हे के समान बहुत सुंदर लगते हैं तथा उनके इस सौंदर्य पर सभी मोहित हो जाते हैं। अब है क्वेश्चन नंबर दस, पठितांश के आधार पर देव की काव्यगत विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। अब है पाठ्यांश देव रीतिकालीन देव रीतिकालीन रीतिबद्ध काव्यांशों के कवि आचार्य माने जाते हैं और इन्हें अनेक आश्रयदाताओं के पास रहना पड़ा है। इस कारण इनका रचनाकार, इस कारण इनका, इस कारण इनका रचनात्मक कार्य विशाल है। देव रसवादी कवि रस, देव रसवादी रसवादी कवि रहे हैं, देव रसवादी कवि रहे हैं। इसी से इन्होंने नायिका के सौंदर्य, प्रेम और श्रृंगार का चित्रण किया है।
कवि देव का काव्य अनेक विशेषताओं से मंडित है। इनके काव्य का भावपक्ष अतीव सरल, सरस, कोमल और रसपूर्ण एवं अनुभूति में है। उन्होंने नायक, नायिका के मिलन विरह और प्रकृति का आलंबन उद्दीपन रूप में मनोहर चित्रण किया है। कवि देव ने ब्रज भाषा का सुंदर, ललित एवं भावानुकूल प्रयोग किया है। शब्दों एवं वर्णों की आवर्ती, ध्वनि बिंब एवं शब्द चित्र आदि के प्रयोग में ये सिद्धहस्त रहे हैं। इनका काव्य भाषा में संस्कृत, प्राकृत एवं उत्तर भारत की अन्य बोलियों के शब्द भी प्रयुक्त हुए हैं। इन्होंने अनुप्रास, यमक, उपमा, रूपक आदि अलंकारों का सुंदर प्रयोग किया है। इन्होंने शब्द रसायन एवं भावविलास में अलंकारों का विस्तृत विवेचन किया है। छंद प्रयोग की दृष्टि से इन्होंने सवैया और कविता को अपनाया है। इस प्रकार देव का काव्य सौंदर्य सब विशेषताओं से परिपूर्ण है। अब है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निम्नलिखित पंक्तियों की सह प्रसंग व्याख्या कीजिए। ये हमने पाठ के दौरान क और ख ये पूरा पाठ हमने पढ़ लिया है। तो प्रिय बच्चों, आज के लिए इतना ही। इस पाठ के हमने दस क्वेश्चन आंसर कर लिए हैं। आज के लिए बच्चों इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।